हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो पायस पेशन अपने भील कहीं बार खाई होगी पर मैं आज आपके लिए बिल्कुल ही नई तरह की बेल की रेसिपी लेके आई हूँ जो की है चिजलिंग भेल की रेसिपी और यह बहुत ही सिंपल तरीके से बन जाती है बहुत इजी होता है बनाना पर खाने में बहुत ही अदा टेस्टी लगती है अगर कोई गैस्ट आने वाला है तो आप दो मिन में से बनाकर रेडी कर पाएंगी और बहुत ही सिंपल इंग्रेटेंस से बन जाती है तो एक बार रेसिपी जुरू ट्राय करें और वीडियो अच्छे लगे तो ला लिए हैं और दो टेबली स्पून ही मिहां पर मैं चौप की हुई अन्यान इसमें डाल रही हूं अब इसमें थोड़ा टैंगी फ्लेवर देने के लिए यहां पर मैं हरे धने की चटनी ले रही हूं यह एक चमच में डाल दूंगी बहुत जादन ना डाले पर नहीं सोगी ह हो जाएंगे और क्रण्चिन का फटम हो जाएगा और यह तब ही बनाएं जब आपको खानी हो इमेडिटली बनाकर खाएं वरना सॉफ्ट हो जाती है अब इसमें एक चमच में एमली की चटनी डाल रही हूं अगर आपके पास यह नहीं है तो आप टमेटो सोस में थोड़ा पानी मिला के युज़ कर लीजेगा इसमें बिल्कुल चाट पला टेस्ट रहता है जब चीज़े डालने से और तोड़ समय आपर नमक डाल रहे हैं क्योंकि चीजलिंग में भी अपना नमक होता है और चटनी और सोट में भी अब हाफ टीस्पून में इसमें रैड चली पा अगर यह आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगे सिंपल जो भुचिया नमकीन आती है बारिक वाली वह भी आप यूज़ कर सकते हैं तो इसको अच्छे से मैं मिक्स कर लेना है ताकि जितने भी हमने मसाले डाले हैं वो इसमें मिक्स हो जाएं तो यह बहुत ही क्विक रे करें इसे बनाकर कभी भी रखना नहीं चाहिए वरनाई सॉफ्ट हो जाएगी और देखे बहुत ही यादा टेस्टी लगती है यह जो खाने में बहुत टेस्टी लगता है तो जब भी आपका कुछ चटपटा खाने का मन कर रही तो आप इस तरह से चाट बनाईए खाईए और अपने एक्सपीरिस में ज़रू शियर कीजिएगा फ्रेंड्स तो चलिए एक बाई फिर इस तरह की क्विक रेसिपी के साथ मिलती हूं तब तक के लिए गुड़ बाई फ्रेंड्स थैक्स फूर वाचिंग